Hello friends, welcome to Technical Institutes Media. आज की वीडियो जो है स्पेशली दिव्या रजोरिया के लिए मैंने बनाई है, जिससे जिस किसी को भी हेल्प मिलती है वो इस वीडियो के थ्रू ले सकता है, क्योंकि उन्होंने मुझे comment box में किया कमेंट किया था कि ma'am please PG scholarship scheme में institute कैसे Attendance Register को अपलोड करे, उसके लिए एक वीडियो बनाई है। तो मैंने आज उसी पर ही एक वीडियो बनाई है, तो चलिए देखते हैं। इसमें जैसे मैंने आपको पहले बताया, इसको पार्ट ए और बी में बांटा हुआ है मैंने। पार्ट ए में मैं प्रोसेस बता देती हूँ जल्दी से, जो कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया है। नेक्स्ट में मैं बताऊँगी अटेंडेंस कैसे करना है। तो जैसे आपको पता ही है, जी पैट और क्वालिफाइड स्टूडेंट ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसमें क्या होगा, या तो स्टूडेंट डायरेक्ट भरे या AICTE उनकी एप्लीकेशन को फिल कर सकता है। दोनों को ही यूनिक आईडी दी जाएगी। फिर जब AICTE उसको अप्रूव कर दे, जो institute है वो स्टूडेंट की डिटेल को अप्रूव कर देता है, तो उनकी डिटेल को आगे फर्दर RIFD bureau में भेज देता है। RIFD क्या है? RIFD AICTE की एक ब्यूरो है, या आप कह सकते हैं डिपार्टमेंट है या सेल है, जो कि ये वाला पूरा मैटर देखता है। फिर उनके पास हमें अटेंडेंस मंथली बेसिस पे भेजनी होती है, और फिर जब वो मंथली बेसिस पे अप्रूव हो जाती है, वेरीफाई हो जाती है, तो उसको जो है उनके फाइनेंस ब्यूरो में भेज दिया जाता है AICTE के, जो कि PFMS और DBT के थ्रू आपको पेमेंट रिलीज़ हो जाती है। PFMS और DBT एक पेमेंट पोर्टल टाइप का है AICTE का। तो that means आपको ये पूरा अ, जो पार्ट ए है, जब तक आप इसको फिल नहीं करेंगे तो आपका जो Attendance Register है वो भी फिल नहीं हो सकता है। तो मेक श्योर जब भी आप स्टूडेंट की डिटेल भरें, उसमें एक कॉलम आता है अप्रूव और not approve का। जब तक प्रिंसिपल या डायरेक्टर उस institute का उसको अप्रूव या डिसअप्रूव नहीं करता है तो वो आगे फर्दर डिटेल नहीं फिल कर सकता है। तो मेक श्योर स्टूडेंट भी और institute भी, अगर स्टूडेंट भर रहे हैं तो वो ध्यान रखें कि आपके institute में डायरेक्टर या प्रिंसिपल ने आपका एप्लीकेशन अप्रूव कर दिया हो, और या AICTE जब डायरेक्टली कर रहा है तो उन्होंने स्टूडेंट की डिटेल अप्रूव कर दी हो। डिसअप्रूव होने पे वो रिजेक्ट हो जाती है, then फिर वो रीओपन होता है, फिर आपको उसमें देखना है क्या डिफ़िकल्टी या डेफिशिएंसी आई जिस वजह से वो कैंसिल हो जाता है। अब आ, बात मैं करती और इससे रिलेटेड पार्ट ए से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम, प्रोसेस से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो वो comment box में आप मेरे लिए लिख सकते हैं। और जैसे मैंने बताया है, दिव्या जी ने मुझसे पूछा कि आ, कैसे हम रजिस्टर को वो कर, आ, अपलोड करेंगे, उसका मैं एक प्रोसेस बता देती हूँ, वो अब मैं आपको इसमें पार्ट बी में बताती हूँ। जैसे जब आप अपने institute से लॉगिन करेंगे तो वहीं पर लॉगिन करने के बाद पीजी स्टूडेंट डिटेल्स आएगा इस तरह का, जैसे टॉप में है। उसका जो ग्रीन वाला जो यहाँ पे आइकन दिख रहा है ना, पीजी स्टूडेंट अटेंडेंट डिटेल्स में जाते ही उस पर्टिकुलर बच्चे की डिटेल्स ओपन हो जाएंगी, ठीक है। फिर उस पर आपको नीचे ही कॉलम में आएगा स्टेटस। स्टेटस में आपने उसको अप्रूव करना है पहले। अप्रूव करने के बाद लेफ्ट साइड में एक आइकन आएगा, उस पर आपको डॉक्यूमेंट अटैच करना होगा जो आपके पास प्रूफ है। आप बायोमेट्रिक लेते हैं, रजिस्टर पे लेते हैं, जो भी आपके institute का मेथड है वहाँ पे उसको स्कैन करके आपने अपलोड करना है। जैसे इसमें कॉलम में आएगा, याद रखना पीजी स्टूडेंट डिटेल्स में पीजी स्टूडेंट अटेंडेंट डिटेल्स के अंदर जाना है आपने। फिर ये जो प्लस का साइन है ना, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद सबसे लास्ट में देखिए इस तरह का एक ओपन हो जाएगा जिसमें स्टूडेंट नेम आ रहा होगा, उसकी अटेंडेंट डिटेल्स आ रही होंगी कि कितना मंथ में है, कौन से मंथ का है, वो लेफ़्ट आउट हुआ है क्या है। लेकिन जैसे आप बता रहे हैं कि आपके उसमें Attendance Register आप अपलोड नहीं कर पा रहे हैं, वो इसलिए नहीं कर पा रहे होंगे क्योंकि वो नॉट अप्रूव्ड होगा। जैसे ही आप अप्रूव करेंगे वो आइकन ऊपर आ जाएगा जिसमें, जिस आइकन पर आपको ये अपलोड करना है कि प्रूफ देना होता है कि ये अटेंडेंस हमारा जो भी आप बायोमेट्रिक है या जैसे भी आप लेते हैं वो वहाँ पर अटैच करना होगा। अगर नॉट अप्रूव होगा तो वो प्रोसेस ओपन होगा ही नहीं। और मेन बात जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये जो अटेंडेंस वाला प्रोसेस होता है ये आर आई एफ डी को मंथली बेसिस पे देना होता है आपको, और मंथली बेसिस पे टिक टिक करना है आपने क्लिक करके, ठीक है। और ये मंथली बेसिस पे देना होता है, लेकिन इससे पहले आपको पार्ट ए, ए वाला प्रोसेस पूरा करना होगा जहाँ पर प्रिंसिपल और डायरेक्टर, डायरेक्टर अप्रूव या डिसअप्रूव करेंगे, उसके बाद ही ये अनेबल होगा, ठीक है। अगर फिर भी आपको कोई डिफ़िकल्टी आती है मुझे comment box में लिखो, मैं आपकी हेल्प करूँगी। Thank you.